अधिन भाई फुल हो गया एक निकलता है था कम से कम आधा लीटर निकल जाता है एक कट लगाने से भाई बहुत मैं और ज्यादा निकलेगा बेसी निकलेगा जैसे-जैसे पेड़ बढ़ा हुआ यह बेसी निकलेगा यह रवड़ का पेड़ देख लो भाई यह पहली बार देखा मैंने तो जिन्दगी में आप भी देख लो फुल हो गया यह देखो फुल हो गया ओमाई गॉड यह दूद की तरह हैं यह कट लगाए है यहां से थोड़ा सा कट लगाते हैं फुल हो गया जैन दोस्तो मित्रो आज मैं आपको वो यूनि प्रबण की चली हो गया जो कुछ भी रबण होती है वह कैसे बनती है नेचुरल रबाट नेचुरल नौट सिंथेटिक आजकल थो सिंथेटिक भी बनने लगी है लेकिन मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि नैचुरल रवड हम पेड़ों से कैसे निकालते हैं, रवड का पेड कैसा हुता है, तो अभी हम चल ले हैं, पैदल देखिए, और मैं हूँ तरप्रा के अंदर, तरप्रा में रवड के बहुत बागान ही बागान है, तो मैं तरप्रा में आया हूँ, लगबग सहर से, अगर से 80 किलोमीटर दूर आया हूँ, तो रवड के बागान देखने के लिए, बहुत ही मज़ा आने वाला है, और आपको पहली बार देखने को मिलेगा, कि रवड निकाली कैसे जाती है, फिर उसकी सीट कैसे बनती है, तो उससे पहले भाई, रिक्वेस्ट है, चैनल सब्सकाइ यह आती है, कट कैसे लाए, ताब वो भी देखने को मिलेगा, लेकिन उससे पहले चैनल सब्सकाइब जरू कर दो, कर दिया, चलो वीडियो आगे बढ़ाते हैं, मेरे साथ यह अंकल जी है, यह दिखाएंगे मेरे को, ठीक है, यह दिखाएंगे, और सब कुछ बताएंगे, और देखिए नीचे हम नीचे जा रहे हैं, चलिए आपको दिखाएंगे, यह तो जंगल सा आ गया, बागान है क्या यह, भाई हम तो एक बागान से में आ गये हैं, बागान मींस बाग, बाग केंदर, रबड है यह, कौन सा पेड है रबड का, यह रबड का पेड है, ओ आपको दिखाता हूं, रबड का पेड भाई, यह जो देख रहे हैं न, यह सारे के सारे पेड रबड के हैं, यह रबड के पेड हैं, और यह भी रबड का है, और देखिए, रबड कैसे निकाली जाती है, यहां से कट लगाया है, यहां से ऐसे ऐसे कट लगा के, और यह पत बड़े सह उसमें हखटा किया जाता है यह जितने वी पेड़ हैं सब के सब ड़बड के कट्वि लगाया हुआ है यह थोडा सा और दिखाए ऐह दूसरे पेड़ पर धेgesti और कट्साओ रवडroad निकल चुका अई गो में फिराबड यहां और इस्मेर टॉ जाता है निचे तो यह sommand studio शुटा है अजवा शुमे अन्यत्स और कि देंक हैं को अनी इसका्रवाद हो कि आधानग इसको झीचओ प्रबढा यह देखो नेचरल divorced यह रबड का पीडता नेकल लगाया है ए देखो यहां से कट लगा पूरा ए रबड का दूद निकल दहाए यह देखो यह यह रबड है यह रबड है फिलाल थोड़ी देर में यह यह ईसमें जम जाएगा यह देखो यह डबबा भर जाएगा पूरा मुझे लगती है इसको कितने कट लगे हुए है यानि कई बार इसमें से यह कटी कट लगे है कटी कट लगे हैं यानि इसको काट दे रहते हैं रवड निकलता रहता है और डिब्बे को कैसे कसा है ये भी देख लो ये रवड मेरे हाथ में चुपक रही है इसको मैं निकाल देता हूँ ये तो हाथ मेरा थोड़ा से एक बूंद ली क्या लिए वो चुपकने लग गया तो ये ऐसे रवड निकलती है दूद नहीं है दूद के दोके मत पी जाना ये रवड है आप हर जगे देखने ताजी ताजी कट लगे हैं हर जगे पर इस तो दूद है वो एक सो डेड़ सौ पे केजी भिकता है यह बाई साब है यह इससे कट लगाते हैं इससे कट लगाते है रवड के पेड के अंदर यह ना हतियार रवड के पर ददा तुम्ही हिंदी का जन वो जन ना जनी हैन् bullish हिंदी जनता है अप नहीं संति हैं थुड़ा थुदाते खाथा ताएस दादा को आता है ओ इससे कार्ट dignity इंदर कट लगा जाया जाता है व फुट रबद के लिएaste मि अच्छ का लगाते सी का गाते है साग के मैंस लगा देती है वह तूमना की अचालमा शजलनर श् यह बाई साब पलट दिया ईनहोंने दभे कठ लगा रहे दोत यह देखो माई निकलने लग गया अबड़ कांटे नई दुद् निकलने लगggiा काटे ही अखिर को तो दर्द होता हुआ हुआ जा göz tiredness आपके में रहुटा जो एक वार में दर्द होता हुगा पेड को दो ऑग जो ही निकलता रहेगा इसके अंदर यह मी पक्री होगा यह वी विक्री होगा चौछ लोग एभ्यार पांदगाशित 25 टका तो नीचे गर रहा है 25 टका बोले तो यह पर है शीट कर बतो नहीं 35 को कितना निकल जाता है डेली 30 35 लीटर निकल जाता है इधर कंपनी है यह खरीदने वाला नहीं अगर तला जाना पड़ता है यह दूद लेके वाई विक्क्री के लिए अगर तला जाना पड़ता भाई को अच्छा सीट बनाने ओ माई गॉड मुझे आप समझ आया एक घर के बाहर मैंने देखा बहुत सार का सीट भी दिखाऊंगा आप समझाया वह रवड का सीट होता है इसका वह बनाना पड़ता है फिर विक्री होता है यह भी विक्री हो जाता है ना चलो थेंक्यू दादा हम यूटूबर है और आप से मिलके अच्छा लगा